नमस्कार आप देख रहे हैं YMS News 24 आईए देखते हैं खबर सिधात नगर से लोटन कुतवाली के देवर्वा घाट के पास हरे आम के पेड बिना पर्मिट के काटने का वीडियो वाइरल हो रहा था वारल वीडियो होने पर जीले के DFO आकाश दीव बधावन द्वारा तुरन संग्यान लेकर उचित कारवाई की गई DFO आकाश दीव बधावन ने बताते हुए कहा कि महराज गंच और सिधार्थ नगर की बीच पुलिया बनने को था जो की ठेकेदार द्वारा बिना पर्मिट के हरे पेड़ कट वाली जिसका सिधार्थ नगर में केस पंजी कृत किया गया और ठेकेदार से 15,000 से 20,000 तक का जुर्माना वसूला जा रहा है कि कल ही हमें पता लगा कि EWD डपार्टमेंट का सिला महराज गंच और सिधार्थ नगर के बीच में कोई अप्रोच ब्रिज बन रहा था जिसके कंस्ट्रक्शन के लिए जो संबंदित ठेकेदार था उसने बिना पर्मिशन के मौके पेंट टट वाली है जैसे हमारे परसी मामला संग्यार में आया बाया सोशल मीडिया मैंने मौके पे संबंदित बंदरोगा अलाल बहार्दों को और संबंदित प्रवारी को बेजा और मौके पेंचके उन्होंने प्रिद कारवाई की उसके रेंज के संख्या 23 पटा 2021 इकेस रेंज नौकड मामला दर्ज किया गया है जना तीन बार दो हजार बीस को और उसके पंदरा से बीस हजार उपे का प्रतिकर जर्माना भी उनसे लिया जा रहा है सर अक्सर देखा जाता कि अभायत कटान कहीं न कहीं होते रहते हैं तो आपके बिभात वारा इत्व के अकारवाई की जा रहे इसके रोक ताम के लिए देखे धिर चाहिए पहुती है या दो फुर्वंधिन स्हें твор को जु़ाथ मेर कि वह संवेशिंदी अनोग पिए हैं थे तुम्र भी हैं संवेश्खे काटे जाते हैं जो इस चेतर में पर आपके सदाफ में पर बहुत सारी काई जाती हैं पर वो शासन द्वारा छूट प्रजातियां है इस करके हम उनकी ऊपर कोई कारवाई नहीं कर सकते हैं परहन्तु जब हमें इस टाइप की जो भी प्रतीमन्दित प्रजाती है जब भी हमें मौके पर लगता है जैसे कि कल की जोई लिखना का हमें बता लगा जैसे हमारे संग्यान में आता है हम उसके तुरित कारवाई रखते हैं